हेलो दोस्तों, तो दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि Data Scientist की मंथली सैलरी कितनी होती है। तो दोस्तों आप में से काफ़ी सारे स्टूडेंट का सपना होगा कि आगे चल के एक Data Scientist बने। तो ऐसे में आपके मन में कभी न कभी सवाल ज़रूर आता होगा कि एक Data Scientist की मंथली सैलरी कितनी होती है। तो दोस्तों अगर आप भी जानना चाहते हैं कि Data Scientist की मंथली सैलरी कितनी होती है तो ये वीडियो आपके लिए बहुत हेल्पफुल होने वाला है, क्योंकि आज के इस वीडियो में आपको Data Scientist की सैलरी कितनी होती है, इसके साथ साथ आपको ये भी बताएंगे कि Data Scientist कैसे बनते हैं। दोस्तों वीडियो बहुत हेल्पफुल होने वाला है, वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें। दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करने से पहले यदि आपको ये वीडियो अच्छा लगे, हेल्पफुल लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और यदि आप चैनल पर पहली बार विजिट करके इस वीडियो को देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, क्योंकि करियर से रिलेटेड वीडियो यहाँ पे आपको मिलती रहती है। आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों सबसे पहले हम बात करेंगे कि यदि आप एक Data Scientist बनना चाहते हैं तो उसके लिए आपके पास योग्यता क्या होनी चाहिए। दोस्तों एक Data Scientist बनने के लिए सबसे पहले आपका ट्वेल्थ पास होना चाहिए। ट्वेल्थ आपका साइंस स्ट्रीम से होना चाहिए, यानी कि पीसीबी या फिर पीसीएम सब्जेक्ट से होना चाहिए। इसके बाद आपके पास ग्रेजुएशन की डिग्री होनी चाहिए। दोस्तों आपका जो ग्रेजुएशन होना चाहिए वो कंप्यूटर साइंस, IT या फिर फिजिक्स, मैथ, स्टैटिक्स या फिर आपको बिजनेस स्टडीज़ से रिलेटेड सब्जेक्ट आपका ग्रेजुएशन में होना चाहिए। इसके साथ साथ आप किसी भी मान्यता प्राप्त कॉलेजेस या फिर इंस्टीट्यूट से Data Scientist की फील्ड में यदि आपने डिग्री लेना होता है या फिर आपको डिप्लोमा करना होता है, यानी कि जो आपका ग्रेजुएशन होना चाहिए वो Data Scientist के फील्ड में ही होना चाहिए। इसके साथ साथ आपको स्टैटिक्स और मैथ का भी नॉलेज होना चाहिए। इसके साथ साथ आपको प्रोग्रामिंग लैंग्वेज, इसके बाद आपको डेटा विजुअलाइजेशन करना आना चाहिए। इसके बाद आपको मशीन लर्निंग की भी आपकी जानकारी होनी चाहिए, आपको डाटा एनालिसिस करना आना चाहिए, आपको डाटा मैनेजमेंट का स्किल्स भी होना चाहिए और आपको इंग्लिश का भी नॉलेज होना चाहिए, यानी कि आपको अच्छे से इंग्लिश बोलना भी आना चाहिए। तो ये सारा क्वालिफिकेशन मांगा जाता है अगर आप एक Data Scientist बनना चाहते हैं। अब बात कर लेते हैं कि यदि आप एक Data Scientist बनना चाहते हैं तो ट्वेल्थ से लेकर एक Data Scientist बनने तक क्या क्या करना होता है। दोस्तों एक Data Scientist बनने के लिए सबसे पहले अपना ट्वेल्थ पास करें। ट्वेल्थ आपका साइंस सब्जेक्ट से होना चाहिए। इसके बाद आपको अपना ग्रेजुएशन कंप्लीट करना होता है। ग्रेजुएशन आपका Data Scientist के फील्ड में होना चाहिए। ग्रेजुएशन में आपका जो सब्जेक्ट होना चाहिए वो कंप्यूटर साइंस होना चाहिए या फिर IT, physics, math या फिर स्टैटिक्स या फिर बिजनेस स्टडीज, इन सब में से किसी एक सब्जेक्ट से आपको अपना ग्रेजुएशन कंप्लीट करना होता है। ग्रेजुएशन जैसे ही आप अपना कंप्लीट कर लेते हैं, इसके बाद किसी भी इंस्टीट्यूट से ज्वाइन होकर आप प्रोग्रामिंग लैंग्वेज सीख सकते हैं, डाटा विजुअलाइजेशन सीख सकते हैं, आप मशीन लर्निंग, मशीन लर्निंग को भी जानकारी ले सकते हैं, डाटा एनालिसिस कैसे किया जाता है इसके बारे में आप जानकारी ले सकते हैं, डाटा मैनेजमेंट का स्किल्स भी आप सीख सकते हैं किसी भी इंस्टीट्यूट से ज्वाइन होकर। इसके बाद जैसे ही आप इन सब का नॉलेज ले लेते हैं, इसके बाद आपको किसी भी कंपनी में Data Scientist के लिए आपको आवेदन करना होता है। आवेदन करने के बाद सबसे पहले आपको वहाँ पर इंटरव्यू लिया जाएगा। इंटरव्यू को अगर आप अच्छे से क्लियर कर लेंगे, जहाँ पे वहाँ पे अगर आपका सबसे जो इंपॉर्टेंट होता है वहाँ पे आप चेक करते हैं कि आपको कितना नॉलेज है Data Scientist के बारे में, मैनेजमेंट के बारे में, डेटा मैनेजमेंट के बारे में, इन सबसे रिलेटेड आपको क्वेश्चन पूछा जाता है। तो आप अच्छे से अगर तैयारी करके जाएंगे तो इंटरव्यू आप क्लियर कर लेंगे। इंटरव्यू को क्लियर करने के बाद आप एक Data Scientist बन जाते हैं। तो ये पूरा प्रोसेस होता है एक Data Scientist बनने का। अब बात कर लेते हैं कि एक Data Scientist Ki Salary कितनी होती है। दोस्तों अगर हम बात करें एक Data Scientist Ki Salary की, तो जो इनकी पर ईयर सैलरी होती है स्टार्टिंग में वो लगभग 8 लाख रुपए होती है। यानी कि अगर हम मंथली में कन्वर्ट करें इसको तो लगभग आप 60 से 70 हज़ार रुपये आराम से आप स्टार्टिंग में अर्न कर सकते हैं एक Data Scientist बन के। अगर हम बात करें, अगर आपको पास 4 से 5 साल का एक्सपीरियंस हो जाता है Data Scientist के फील्ड में, आप मास्टर हो जाते हैं, आपको पूरी जानकारी हो जाती है Data Scientist के बारे में, तो आप लगभग 15 से 20 लाख रुपए मंथली के अर्न कर सकते हैं। यानी कि 1 से 2 लाख रुपए आप आसानी से अर्न कर सकते हैं एक Data Scientist बन के। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में आपको पूरी डिटेल्स में बता दिए कि Data Scientist कैसे बनते हैं और इनकी सैलरी कितनी होती है। I hope ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर लें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।